आज हम container ships पर ट्रांसपोर्ट किए जाने वाले reefer containers के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। टाइप्स ऑफ शिप सीरीज के एपिसोड नंबर 10 में हमने reefer ships के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें हमने बताया था कि reefer ships पर बल्क यानी कि लार्ज क्वांटिटी में पेरिशेबल और टेम्परेचर सेंसिटिव कार्गो का ट्रांसपोर्ट किया जाता है। लेकिन reefer container 20 से 40 फीट के इंडिविजुअल रेफ्रिजरेशन यूनिट होते हैं, जिसमें अलग अलग तरह के पेरिशेबल और टेम्परेचर सेंसिटिव आइटम अलग अलग कंटेनर्स में रखकर एक container ship की मदद से एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। इन reefer container के अंदर अपने अपने separate individual refrigeration system install होते हैं, जिनकी मदद से अंदर रखे पेरिशेबल कार्गो के लिए अंदरूनी टेम्परेचर को जरूरत के हिसाब से मेंटेन या कंट्रोल किया जा सके। इन कंटेनर्स के रेफ्रिजरेशन यूनिट को चलाने के लिए पावर, इलेक्ट्रिसिटी एवं ऊर्जा की जरूरत होती है, जो इन्हें शिप के अल्टरनेटिंग करंट जनरेटर से मिलती है। container ships पर जगह जगह पावर सॉकेट्स होते हैं, जिन पर इन reefer containers के वायर प्लग को कनेक्ट करने पर इन कंटेनर्स के अंदर मौजूद रेफ्रिजरेशन सिस्टम्स को शुरू किया जाता है। reefer containers के अंदर मौजूद refrigeration system minus sixty five degree centigrade से लेकर 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक container के अंदरूनी तापमान को मेंटेन करने की सक्षमता रखते हैं। उदाहरण की मदद से समझिए, राम, भरत और श्याम तीन बिजनेसमैन हैं। राम फलों का व्यापारी है, भरत मछुआरा है और श्याम एक फार्मा कंपनी का मालिक है। राम को 2000 आम की पेटी इंडिया से यूएस भेजने हैं, भरत को 4000 मछलियों के डिब्बे इंडिया से यूएस में एक्सपोर्ट करने हैं, श्याम को 8000 पैरासिटामोल मेडिसिन के बॉक्सेस इंडिया से यूएस में एक्सपोर्ट करने हैं। इन तीनों को जो पेरिशेबल सामान एक्सपोर्ट करना है वह बहुत ही कम क्वांटिटी का है, जिसके चलते इन तीनों को तीन बड़े reefer ships को हायर करना एक सेंसिबल ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर reefer container एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि एक reefer container हायर करना एक पूरे reefer शिप को हायर करने की तुलना में बहुत सस्ता और स्मार्ट ऑप्शन है और इन तीनों का सामान अप्रोक्सीमेटली चार से पाँच container में लोड करके एक container ship की मदद से यूएस भेजा जाएगा। और इसी शिप पर राम, भरत और श्याम जैसे बहुत सारे व्यापारियों ने अपना अपना पेरिशेबल सामान सेपरेट कंटेनर्स में लोड करके यही शिप में डिस्पैच करने के लिए तैयार रखा होगा। हमें उम्मीद है कि आपको यह Video पसंद आया होगा। अगर आपको इस Video से कुछ नया सीखने मिला हो तो इस Video को LIKE करके हमें मोटिवेट करिए। अपने फ्रेंड सर्कल में इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करिए। इस Video को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका समय शुभ हो। मिलते हैं अगले Video में।